ओम श्री गणेशाय नमः। आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे तुला राशि के बारे में। 26 मई मंगलवार से लेकर 31 मई रविवार तक का समय आपके लिए कैसा रहने वाला है। दोस्तों, हमारा राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है। यह समय ज्येष्ठ मास के शुक्ल पक्ष का समय है और तुला राशि वालों के लिए बेहद खास और शानदार है। चलिए शुरुआत करते हैं। दोस्तों, 26 तारीख मंगलवार को चतुर्थी तिथि रहेगी, पुनर्वसु नक्षत्र होगा, चंद्रमा मिथुन राशि से गोचर करेंगे, बृहस्पति का नक्षत्र इस दिन रहने वाला है। तुला राशि वालों, इस दिन आपके लिए यात्राओं का योग बनने वाला है। इस दिन आप में जोश और उत्साह दिखाई देगा, आपकी सोच भी सकारात्मक रहेगी और आप कॉन्फिडेंस से भरपूर रहेंगे। मेहनत करने को आप तैयार रहेंगे और आपको अपने कामों में सफलता भी मिलने वाली है। इस दिन आपको अपने भाग्य का साथ मिलेगा और आपकी किस्मत भी चमक जाएगी। पुराने उधार की वापसी होगी, कर्ज मुक्ति के नए रास्ते निकलेंगे और रुका फंसा धन निकलेगा। इस दिन नए कामों के लिए रुपए पैसे की व्यवस्था होगी, पुरानी बीमारियों से छुटकारा मिलेगा और आपके शत्रु भी समाप्त होंगे। इस दिन आपको विशेष मान सम्मान की प्राप्ति होगी, बड़े लोगों के संपर्क में आप आएंगे, जिस वजह से आपके ज्ञान में वृद्धि होगी और आपके मित्र आपके काम आएंगे। घर परिवार से भी मदद प्राप्त होगी। अनेक विषयों में इस दिन आपकी रुचि रहने वाली है और मनोरंजन के साधनों में भी विशेष ध्यान रहेगा। काम के साथ साथ मौज मस्ती भी होगी और इस समय में आपका वैवाहिक जीवन बेहद खुशहाल रहेगा। आपकी लव लाइफ खास रहेगी, घर में सुख शांति रहेगी और आपकी सेहत भी अच्छी रहेगी। पढ़ाई लिखाई में बच्चों का मन लगेगा। हर प्रकार से शुभ समाचार मिलते हुए दिखाई देंगे। बहुत ही शुभ दिन आपके लिए बना हुआ है। बात करें 27 तारीख बुधवार की, इस दिन पंचमी तिथि रहेगी, पुष्य नक्षत्र होगा, चंद्रमा कर्क राशि से गोचर करेंगे, शनि का नक्षत्र रहेगा। तुला राशि वालों, जमीन जायदाद के मामलों में विशेष सफलता इस दिन प्राप्त होगी। बुधवार के दिन भौतिक सुख सुविधाएं बढ़ेंगी, कई तरह की मनपसंद चीजें आप प्राप्त करेंगे। संपत्ति के बाद विवाद सुलझ जाएंगे, पारिवारिक झगड़े खत्म होंगे, माता पिता का साथ मिलेगा और माता पिता से धन दौलत भी प्राप्त होगी। इस समय में विशेष कामयाबी आपको मिलने वाली है। इस समय में निवेश करने से लाभ की प्राप्ति होगी, व्यापारियों को बड़ा मुनाफा होगा। इस समय में आप मेहनत करने को तैयार रहेंगे, आप अपने कामों के प्रति डेडिकेटेड रहेंगे, कार्य के प्रति समर्पित रहेंगे, अनुशासन में रहेंगे और हर प्रकार से इस समय में आपको मान सम्मान मिलेगा। गुप्त धन की प्राप्ति लॉटरी द्वारा इस दिन हो सकती है। अचानक बड़ा धन लाभ हो सकता है। प्रेम संबंधों में खास मिठास आएगी और संतान सुख की प्राप्ति होगी। करियर के लिहाज से इस समय में नौकरी में पदोन्नति होगी और सरकारी कामों में सफलता भी मिल जाएगी। समय बहुत ज्यादा भाग्यशाली होगा।
बात करें 28 तारीख गुरुवार की, इस दिन षष्ठी तिथि रहेगी, आश्लेषा नक्षत्र होगा, चंद्रमा कर्क राशि से गोचर करेंगे, बुध का नक्षत्र रहेगा। तुला राशि वालों, दिन आपके लिए अति उत्तम है, लेकिन कुछ मामलों में आप भावुक हो सकते हैं, इमोशनल हो सकते हैं, आपको पुरानी यादें घेर सकती हैं और बीती बातों को सोचकर मन परेशान हो सकता है। इस दिन अपने काम में भी मन लगेगा, लेकिन आपको पुरानी बातों को छोड़कर आगे बढ़ने का प्रयास करना चाहिए और आप में उतावलापन भी अधिक रह सकता है। कार्यस्थल पर आप कुछ बदलाव करने के बारे में सोच सकते हैं। कुछ लोगों की मदद करने में आपकी रुचि रहेगी और लोगों की मदद करने से सुकून की प्राप्ति होगी, लेकिन इस दिन आपको संयम बनाए रखना होगा और सब्र व धैर्य भी बनाए रखना होगा। इस दिन लंबी दूरी की यात्राओं में थोड़ी सावधानी रखें, जल्दबाजी में बड़े फैसले ना लें और किसी की भी बात पर एकदम से विश्वास ना करें। इस दिन आपके खर्च भी बढ़ेंगे, आपको सफलता भी मिलेगी, लेकिन आपको जल्दबाजी में बड़े रिस्क लेने से बचना चाहिए। दोस्तों, बात करें 29 तारीख शुक्रवार की, इस दिन सप्तमी तिथि रहेगी, मघा नक्षत्र होगा, चंद्रमा सिंह राशि से गोचर करेंगे, केतु का नक्षत्र रहेगा। तुला राशि वालों, बहुत अच्छा समय आपके लिए बना हुआ है, लाभ की स्थितियां बनी हुई हैं, अचानक से बड़ा फायदा इस दिन मिलेगा, विशेष मान सम्मान प्राप्त होगा। शुक्रवार के दिन पिताजी से लाभ की प्राप्ति होगी, अपनी उम्र से बड़े लोगों से फायदा मिलेगा, बड़े भाई बहन से नाराजगी दूर होगी, सोने चांदी जैसे आभूषण प्राप्त होंगे, अचानक धन लाभ होगा और आपके कामों में आपको सफलता प्राप्त होगी। इस दिन आपको आगे बढ़ने से कोई नहीं रोक सकता। इस दिन आपको अचानक ही बड़ा फायदा मिलने वाला है, गुप्त रूप से मदद प्राप्त होगी और इस समय में लेन देन के काम, कामों में आपको बस थोड़ी सी सावधानी इस दिन रखनी चाहिए और कागजी कामों में जल्दबाजी ना करें। बात करें 30 तारीख शनिवार की, इस दिन अष्टमी तिथि रहेगी, पूर्व फाल्गुनी नक्षत्र होगा, चंद्रमा सिंह राशि से गोचर करेंगे, शुक्र का नक्षत्र रहेगा। इस दिन आपकी पदोन्नति होगी, पद प्रतिष्ठा बढ़ेगी, नौकरी में तरक्की के नए रास्ते निकलेंगे, सीनियर आपकी तारीफ करेंगे, आपके काम की तारीफ होगी, आपके कामों की प्रशंसा की जाएगी, लोग आपकी सराहना करेंगे, लोग आपसे प्रभावित रहेंगे, आप आकर्षण का केंद्र बनेंगे, आपकी सामाजिक छवि में सुधार आएगा, रेपुटेशन बेहतर होगी, आपकी पर्सनैलिटी में निखार आएगा और आप फेमस हो सकते हैं। दिन आपके लिए बहुत ज्यादा भाग्यशाली रहने वाला है। बात करें 31 तारीख रविवार की, इस दिन नवमी तिथि रहेगी, उत्तर फाल्गुनी नक्षत्र होगा, चंद्रमा कन्या राशि से गोचर करेंगे, सूर्य का नक्षत्र रहेगा। आपके लिए लाभ की स्थितियां बनी हुई हैं, लेकिन स्वभाव में क्रोध बढ़ सकता है। आप में अहम की अधिकता रहेगी, उग्र स्वभाव रहेगा, वाद विवाद हो सकते हैं, लड़ाई झगड़े से इस दिन बचना चाहिए और यात्राओं में सावधानी रखें। अनजान लोगों से थोड़ी दूरी बनाकर चलें, एकदम से किसी पर भी विश्वास ना करें। इस दिन आपको उधार देने से बचना चाहिए और बड़े रिस्क अपने कामों के लिए नहीं लेने चाहिए। दोस्तों, इस सप्ताह में रविवार को थोड़ी बहुत सावधानी आपको रखनी होगी। शेष सभी दिन आपके लिए बेहद खास और भाग्यशाली हैं। अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगी, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और सच्चे मन से ओम श्री गणेशाय नमः जरूर लिखें।